और ये बात मैं लड़कियों से कहना चाहता हूं कि भाई देख लेना जो लड़का किसी समाज से नफरत करता हो उन्हा अच्छा पती बन सकता है ना प्रेमी बन सकता है ना भाई बन सकता है देख लेना ऐसे किसी लड़की से आईटी सेल वाले से शादी मत कर लेना भाई बता रहा हूं ध्यान से पता चला कि दहेश तो नहीं देना चाहिए माबाप ने चोरी छुपे कुछ पैसा दिया लाखो रुपे भी गया है और मिल गया और नफरत करने वाला है तो वो प्रेमी नहीं हो सकता है मुखबत बहुत जरूरी है दोस्त मिटी से भी और इंसान से भी ऐसा नहीं हो सकता कि इंसान से मुखबत ना करो और कहो कि हम मिटी से मुखबत करते हैं हम मिटी से मुखबत इसलिए करते हैं कि उस मिटी में बसने वाले इंसानों से भी मुखबत करते हैं यह बात ध्यान रखिएगा आज इन दोर में बीजेपी के आईटी सेल के प्रभारी हैं विक्की मित्तल फेस्बुक पे उन्होंने क्या लिखा कि गोटसे जी की पिस्टॉल की निलामी करवादी जी यह पता चल जाएगा देशबक्ते की आतंकवादी थे हम यहाँ पर आ गए हैं गांधी को मारने वाले के लिए ताली बजा के आप हिंदुस्तान नहीं बना सकते नहीं बना सकते हो आप जिस देश में गांधी के हत्यारे को देशबक्त कहा जा रहा है तो गांधी क्या आतंकवादी थे अब हम यहाँ पर आ गए हैं क्या हम आपने उनको वोट दिया तो इसकी सजा इतनी दी जाएगी आपको कि आपको मुर्खों के जुंड में बदल दिया जाएगा कि एक वोट देने के बदले आप कितना प्यार करते हैं प्रधान मंत्री को लेकिन उसके बदले में आपको उस जुंड में बदला जा रहा है कि आप गांधी के हत्यारे को गोट से जी करें थोड़ा साफधान रहिए हो क्या रहा है इस देश में और वो फेस्बुक पे लिख रहे हैं ये कभी हुआ था कभी नहीं हुआ था क्योंकि ये पॉलिटिक्स, आईटी सेल और मीडिया ये मान के चलता है कि आपने अपनी बुद्धी स्थगित कर दिया आप में बुद्धी नहीं है मैं नहीं मानता है मैं उनके वोटर को बहुत सम्मान से दिशान तो अब चुकि तुम उनको वोट देते हो तुम अब मुसल्मानों से नफरत करने लगे हो तो चलो अब गोटसे को भी गोटसे जी बोलो फिर मालूम नहीं अगले बार आप आपसे क्या कराएंगे आपके हाथ में बं दे देंगे कहेंगे जाके फट जाओ कहीं पे तुम नौकरी मत मांगो यह मत कीजिएगा यह मत कीजिएगा यह शर्म की बात है कि हमारे देश में गांधी की हत्या होई और यह उससे भी जादा शर्म की बात है कि एक राजनितिक दलका कारेकर तक फेस्बुक पे लिख रहा है गोटसे जी कि पिस्टॉल निलामी कीजिए तो खरीदने वाले लोग आ जाएंगे और उसके दो करोड दे के साबित हो जाएगे दिश्वक्त है गांधी की लाठी की कोई कीमत नहीं है दोस्तों कोई कीमत नहीं है उनकी लाठी की उस लाठी को उन्होंने कभी किसी पे नहीं चलाई तो ये मत होने देना हालाकि अब देर हो चुकी है अब तुमारे पास करने के लिए कुछ है नहीं फिर भी बता रहा हूं कि आपको एक रोबोट में बदल दिया गया है गलत गलत सुचनाओं से भरके अब आपसे सिर्फ दो ही काम लिये जाएंगे समुदाय के नाम पे धर्म के नाम पे आपको एक जुंड में बदला जाएगा कि आप जाओ उसको माराओ पहलु खान को या फिर आप सुबोट कुमार सिंग को मार के आओ उसे भी इंसाफ नहीं मिला सुबोट कुमार सिंग को भी इंसाफ नहीं मिला पहलु खान को भी इंसाफ नहीं मिला ये आप समझ रहे हो कि क्या हो रहा है समझ रहे हैं इस बात को अच्छे से समझ宜ीएगा घुसे में मत समझेगा कोई फाइदा नहीं है दोस्तों इसलिए आपका मीडिया जो है मैं थोड़ा भटक के कह रहा हूँ कहना जरूरी है फिर मौका नहीं मिलेगा आपसे आपका मीडिया अब आपसे बदला ले रहा है जब तक आप अपने आपको अलर्ट नहीं करेंगे एक्टिव नहीं करेंगे यह मैं क्यों कहता हूँ कि आप इन अख़वारों को पढ़ना बंद कर दीजे इन टैनलों को देखना बंद कर दीजे और पैसा प्रदान मंतरी राहत कोश में दे दीजे यह मैं इसलिए इस उमीद में कहता हूँ कि आप दबाव डालेंगे तभी मीडिया स्वतंत्र होगा तभी मीडिया स्वतंत्र होगा